1973 में डिम्पल जी की पहली मूवी आई बॉबी और ये मूवी ब्लोकबस्टर रही 1984 में डिम्पल जी की दोसरी मूवी आई जकमी सेर और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी तीसरी मूवी आई मंजिल मंजिल और ये मूवी फ्लॉफ रही 1985 में डिमपल जी की चौथी मूवी आई लावा और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई एतबार और ये मूवी हिट रही इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई पाताल भैरवी और भाई सब ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई सागर और ये मूवी हिट रही इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई अरजुन और वाई सब ये मूवी सुपरिट रही 1986 में डिमपल जी की मूवी आई अल्ला रखा और ये मूवी एवरज रही इसके बाद डिंपल जी की मूवी आई जान बाज और ये मूवी हिट रही इसके बाद डिंपल जी की मूवी आई विक्रम और ये मूवी सुपर हिट रही 1987 में डिंपल जी की मूवी आई कास और वाई सब ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिम्पल जी की मोवी आई इंसाफ और ये मोवी हिट रही इसके बाद डिम्पल जी की मोवी आई इंसानियत के दुस्मर और ये मोवी सुपर हिट रही 1988 में डिम्पल जी की मोवी आई साजिस और ये मोवी एवरज रही इसके बाद डिंपल जी की मोवी आई 20 साल बाद और ये मोवी एवरज रही इसके बाद डिंपल जी की मोवी आई मेरा सिकार और ये मोवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिंपल जी की मोवी आई आखरी अदालत और ये मोवी हिट रही 1989 में डिंपल जी की मोवी आई राम लखन और वाज तब ये मोवी ब्लोक बश्टर रही इसके बाद डिंपल जी की मूवी आई तोहीन और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई सिक्का और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिंपल जी की मूवी आई पती परमेशर और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिंपल जी की मोवी आई बटवारा और बाई सब ये मोवी हिट रही इसके बाद इनकी मोवी आई सहजादे और ये मोवी हिट रही इसके बाद डिंपल जी की मोवी आई लड़ाई और बाई सब ये मोवी सुपर हिट रही इसके बाद डिंपल जी की मोवी आई प्यार के नाम कुरवान और ये मूवी सुपर हिट रही, 1990 में डिमपल जी की मूवी आई काली गंगा और ये मूवी दिजाश्टर रही, इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई आग का बोला और ये मूवी फ्लॉफ रही, इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई द्रश्टी और ये मूवी हिट रही, 1991 में डिमपल जी की मूवी आई अजूबा, और वाई सब ये मूवी फ्लॉफ रही, वैसे दोस्तों ये मूवी काफी बढ़या मूवी थी, इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई लेकिन, और ये मूवी फ्लॉफ रही, इसके बाद डिमपल जी की इसके बाद इनकी मुवी आई प्रहार और ये मुवी सेमी हिट रही 1992 में डिमपल जी की मूवी आई कर्मयोधा और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई दिल आसना है और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिमपल जी की मूवी आई मार्ग और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिम्पल जी की मोवी आई अंगार और ये मोवी हिट रही इसके बाद डिम्पल जी की मोवी आई सपने साजन के और ये मोवी एवरज रही 1993 में डिम्पल जी की मोवी आई गुना और ये मोवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिम्पल जी की मोवी आई आज की औरत और ये मोवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मोवी आई रुदाली और ये मोवी हिट रही इसके बाद डिम्पल जी की मोवी आई गर्दिस और ये मोवी हिट रही 1994 में डिम्पल जी की मुवी आई क्रांती वीर और भाई सब ये मुवी ब्लोकबस्टर रही इसके बाद डिम्पल जी की मुवी आई पथरीला रास्ता और ये मुवी डिजाश्टर रही 1997 में डिम्पल जी की मुवी आई अगनी चक्र और ये मुवी डिजाश्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई शेयर बजार और ये मूवी फ्लॉफ रही 1998 में डिम्पल जी की मूवी आई दिल चाहता है और ये मूवी एबरज रही 2002 में डिम्पल जी की मूवी आई लीला और ये मूवी दिजाश्टर रही 2004 में डिम्पल जी की मूवी आई हम कौन है और ये मूवी दिजाश्टर रही साल 2005 में डिम्पल जी की मूवी आई प्यार में ट्विष्ट और ये मूवी फ्लॉफ रही 2006 में डिंपल जी की मुवी आई बनारस और ये मुवी डिजाश्टर रही इसके बाद डिंपल जी की मुवी आई बींग और ये मुवी फ्लॉफ रही 2008 में डिंपल जी की मुवी आई जंबो और वाई सब ये मुवी डिजाश्टर रही 2009 में डिमपल जी की मूवी आई लगबाय चांस और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई फिर कभी दोस्तो इस मूवी को डारेक्ट टीवी पर रिलिस किया गया था साल 2010 में डिमपल जी की मूवी आई दवंग और ये मूवी ब्लोकबस्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई तुम मिलो तो सही और ये मूवी डिजास्टर रही 2011 में डिमपल जी की मूवी आई पटियाला हाउस और ये मूवी फ्लॉफ रही 2012 में डिमपल जी की मूवी आई कॉक्टेल और ये मूवी हिट रही साल 2013 में डिमपल जी की मुवी आई What The Fish और ये मुवी डिजाश्टर रही 2014 में डिमपल जी की मुवी आई Finding Funny और ये मुवी एवरेज रही इसके बाद डिमपल जी की मुवी आई गोलू और पप्पू और ये मुवी डिजाश्टर रही इसके बाद डिंपल जी की मूवी आई फुगली और ये मूवी डिजास्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई दश ओखीन और ये मूवी डिजास्टर रही 2015 में डिंपल जी की मूवी आई वेलकम बैक और ये मूवी सेमी हिट रही 2019 में डिम्पल जी की मूवी आई दबंग 3 और ये मूवी हिट रही 2020 में डिम्पल जी की मूवी आई अंग्रेजी मीडियाम और ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद डिम्पल जी की मूवी आई टैंट और ये मूवी सुपरिट रही 2021 में डिम catastrophe की movie आई टांडू दोस्तोो इस movie को online release किया गया था 2022 में डिम Sab보다 में डिमपल जी की movie आई ब्रहमांस्त्र और ये movie फ्लॉफ रही 2030 में डिमपल जी की movie आई पठान और भाई सब ये movie blockbuster रही तो दोस्तो यह था डिमपल जी का फिल्मी सफर आपने इनकी कौनसी फिल्म देखी है जल्दी से comment box बताईए इसके अलावा आप अगली वीडियो की टॉपिक पर देखना चाते हैं इसके उपर देखना चाते हैं ये भी जल्दी से comment box बताईए तब तक लिए नमस्कार जैहिन बंदे मात्राम and thanks for watching this video